हालो और वेलकम बैक तो शिका का सिंसार तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिफरेंट टाइपस ऑफ स्टैलिश गर्ल टॉप और मैं आपको बताने वाली हूँ 25 ऐसे स्टैलिश टॉप का नाम जो शायद आपको नहीं पता और कभी कभी ये होता है कि शॉप कीपर को भी उनके नाम नहीं पता होते केवल ओनलाइन वेबसाइट या ओनलाइन किसी भी ऐसी वीडियो बगरा में वो अविलेबल होते हैं तो आज मैं आपको बताऊंगी 25 ऐसे स्टैलिश टॉप जो आप अपनी वार्डोब में रख सकते हैं और आने वाली समर या फिर विंटर्स के लिए वो काफी जादे कमफरेबल और आपकी वार्डोब में एसेंशल आइटम हो सकते हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हैं हमारा टीर टॉप इस टॉप में एक लेयर दूसरी लेयर के ऊपर होती है जिससे इसमें टीर्स बन जाते हैं कॉम्प्रिमेंट्स आ गारेंटेट विद इस टॉप अगर आप ये टॉप पहनेंगे तो आप कॉम्प्रिमेंट्स मिलने ही मिलने हैं सेकर्ड नमबर पे आता है आपका टूप टॉप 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 में कोई स्लीज नहीं होती और ये टिपिकली वेल टेटेड होता है ये क्रॉप्ट होता है वेस्ट लेंग पे आप इसको डंगीज के साथ भी ट्राय कर सकते हैं नमबर थर्ड है हमारा ट्यूणिक टॉप ये एक लूस विटिंग टॉप होता है जो मिट थाइस तक पहुशता है और आप इसको एक ड्रेस के जैसे भी पहन सकते हैं या फिर धोती और चुलीदार के साथ भी ट्राय कर सकते हैं दिपिका पादुकोर ने लव आज कर मूवी में चोड बजारी सौंग में इसको पहना था तो अब तो आप पैचानिंग गए होंगे कि टूनी टॉप हमारा कौन सा होता है एलाइन टॉप यह सभी बॉडि टाइप को सूट करता है यह ना तो ज्यादा फिट होता है और ना ही लूज होता है और यह सभी ओकेशन के लिए पॉफेक्ट होता है तो इसलिए इस समर इस टॉप को अपनी वार्डोब में आप जरूर इंक्लूट कीचेगा नेक्स्ट है हमारा बार्डोट टॉप अगर आपको अपनी टोन शोल्डर फ्लॉट करने है तो यह बेस टॉप है आपके लिए और इस समर अगर आप अपनी वार्डोब में कुछ एड़ करना चाहते है तो यह जरूर एड़ करनें नेक्स्ट है हमारा ब्लाउजन टॉप इस ब्लाउजन टॉप में वेस्ट पर एक इलास्टिसिटी बैंट होता है जो इसको बहुत ही स्टैलिश बनाता है केप स्टैल टॉप एक स्लीवलेस आउचर वियर होता है लेकिन केप टॉप में स्लीव जोती हैं और यह मोस्तली वेस्ट गोता है कुछ टॉप थोड़े लॉंग भी हो सकते हैं सींच वेस टॉप यह टॉप आपको एक स्लेमिंग एफैक्ट देता है cold shoulder top यह top 2017, 18 और 19 में trending था और अगर experts की माले तो यह 2021 में भी side line नहीं होगा और आपको इस fashion statement देगा corset top यह top आपकी chest के रीचे waist के around fit होता है और आपकी figure को एक flattering shape देता है तो अगर आप बहुत ही जादा slim trim है और आपको अपनी perfect figure flaunt करनी है, top इस top के लिए जरूर जाएगा choker top यह एक regular top है जिसमें Vee या round shape की neck होती है and कुछ fabric top के उपर से आपकी neck के around attach होता है और ऐसा look देता है जैसे कि आपने choker पैना हो, इस top के साथ आपको कोई भी neck accessories की need नहीं है crop top, इस top को introduction देने की need नहीं है इसको आप casual outing से आफे stylish college look के लिए भी पैन सकते है यह fashion sensual है जिससे किसी भी size and shape की girls पैन सकती है ethnic top double duty piece हम सब को पसंद होता है and यह top ethnic look के लिए एक दोब perfect है इसको बस आपको कुछ accessories के साथ पैना है and यह विल्कु perfect look देगा अगर आप ethnic के लिए जाना चाहते हैं तो halter top halter top में tie up neckline और backlessness होती है जो आपके look को sensual बनाता है तो अगर आपको थोड़ से sensual नीचे पसंद है तो आप halter top अपनी wall row में ज़रूर एक दीचे asymmetrical top इस top की hemline irregular होती है इसकी length आपकी waist and thighs के beach की हो सकती है कफ्तान इसको mostly cover up के जैसे पहना जाता है बट इसको आप top, tunic या dress के जैसे भी पहन सकते हैं ये wool, kashmere, silk या cotton का हो सकता है अगर आपको loose tops पसंद है तो कफ्तान आपके लिए best choice है kimono ये traditional Japanese wardrobe से inspired है जिसमें long या loose clothing के साथ white sleeves होती है इसमें straight hemline होती है जो कफ्तान में नहीं होती कफ्तान और kimono में बस यही difference है maxi top ये एक long top type होता है जो never high front slit वाली maxi top आजकल काफी trend में है one shoulder top इसमें एक shoulder bare होता है और दूसरा sleeve peplum top इसमें एक hanging fill या flaunts होता है और ये modern working woman के लिए best choice है ruffle top इसमें बहुत ruffles होते है जो top के hemper, neck पर, sleeves के कफ़र या पूरे top पर हो सकते है और ये आपके top को एक frilled look देता है sheer top ये see-through top होते हैं क्योंकि ये semi-transparent कपड़े से बने होते हैं ये chiffon, georgette या gauze fabric के हो सकते हैं और mostly इनकी neck ये sleeves पर beautiful embroidery होती है style back top इसके stylized back design होता है जबकि इसका front एक T-shirt के जैसे simple हो सकता है इसके criss-cross, keyhole, tire, fasten कोई भी design हो सकता है और आज का हमारा last top है tank top ये एक close fitting sleeveless top होता है जो mostly ribbon cotton का बना होता है इसके low hanging neckline होती है और different width की shoulder strap होती है बहुत classic लगता है जब jeans and streaker के साथ इसको पहना जाए So this was a video और ये आपको 35 ऐसे top की पूरी जानकारी दी है जिसके आप बाल में शायदा पहले नहीं जानते होंगे और आज के बाद आपको इनकी नाम कभी भी आप भूलों ही नहीं प्लस अपने wardrobe में इनको add करने के अब जरूर सोचगे तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को subscribe and वीडियो को like करके जाना मिलते ही ऐसी अपने एक नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में तिल देन चेके बाबाई